अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर Abdul Karim Alig और आप देख रहे हैं iPlus TV Bulletin. आइए बात करते हैं इंडिया की। इंडिया कहने के लिए सॉरी। आइए बात करते हैं भारत की, क्योंकि अब तो bye bye India only Bharat का ट्विटर ट्रेंड चल रहा है। यही होता है जब किसी ज़रूरी और अहम काम को आदमी कर नहीं पाता तो अपनी असफलता से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए इस किस्म की गैर ज़रूरी हरकत करता है। चाइनीज़ फोर्सेस इंडिया को चैलेंज कर रही हैं और इंडिया का कोई रिस्पांस नहीं पता चल पा रहा है, जैसा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ट्वीट करके अपनी चिंता जताई है। कांग्रेस ने लिखा है, चीनी सैनिकों द्वारा भारतीय क्षेत्र में अतिक्रमण कर लेने की खबरें चिंतित करती हैं। भाजपा सरकार द्वारा चुप्पी साध लेने से इस मसले का हल नहीं हो सकता। इतना लिखने के बाद एक हैशटैग भी लगाया है कि hashtag Modi speak up on China. ये सब अपनी जगह ठीक है, मगर इस पर भी कुछ लोग नए नए अंदाज की राष्ट्रीय सेवा का ऑप्शन बता रहे हैं। बीजेपी ने नाम बदलने की परंपरा को काफ़ी ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया है। ऐसा लगता है कि इंडिया के बजाय भारत कहते ही भारत स्वर्ग बन जाएगा। इसी बीच Dilli dangon को लेकर मुस्लिम सोशल एक्टिविस्ट की हो रही गिरफ्तारी पर अमानतुल्लाह खान ने एलजी दिल्ली से दो टोक सवाल किया है। अमानतुल्लाह खान ने लिखा है, एलजी साहब, क्या आपकी दिल्ली पुलिस नहीं जानती कि दिल्ली के दंगे कराने के लिए बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा, अनुराग ठाकुर और प्रवेश वर्मा भी जिम्मेदार हैं? तो फिर Dilli dangon में Musalmano की ही गिरफ्तारी क्यों? ये बात सबको मालूम है कि Dilli dangon में Musalmano को चुन चुन कर टारगेट किया गया था। मुसलमान डर के मारे आज भी अपने घरों से दूर रह रहे हैं। The wire में प्रभजीत सिंह की ये रिपोर्ट देखें जिसमें कहा गया है कि Dilli dangon से पीड़ित मुस्लिम फैमिली आज भी अपने घरों को लौटने से डर रही है। दंगों में लुटी पिटी किसी तरह से अपनी सेफ्टी के लिए घर से भागकर दूसरी जगह पनाह लेने वाली शाहिदा से जब पूछा गया कि आप अपने घर क्यों नहीं जा रही हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं वहां कभी नहीं जा सकती, अब वहां मेरा कोई है भी नहीं। प्रभजीत सिंह ने ऐसी कई कहानियां अपनी इस रिपोर्ट में लिखी हैं जिसमें मुस्लिम फैमिलीज ने दोबारा अपने घर जाने से इनकार कर दिया है, क्योंकि उन्होंने वहां किसी को जिंदा जलते और किसी को मरते कटते देखा है।
लखनऊ के चारबाग में एक 80 साल बुजुर्ग मुसलमान जो कर रहा है वो हम सबको इंस्पायर करता है। पिछले 50 वर्षों से कुली का काम करने वाले मुजीबुल्ला अब फ्री हैं, माइग्रेंट वर्कर्स का सामान उठाते हैं। वो रोज़ स्टेशन पर पहुंच जाते हैं और दिन भर मुफ्त में कुली का काम करते हैं। अगर कोई पैसा भी देता है तब भी वो लेने से मना कर देते हैं। आइए देखते हैं अगली खबर को। देश में हो रहे एंटी दलित इंसिडेंट्स को लेकर दलित एक्टिविस्ट प्रशांत कनौजिया ने बड़ी बात कह दी। उन्होंने लिखा है कि अब वक्त आ गया है कि दलित अपना धर्म बदल लें और हिंदू धर्म को छोड़ दें, क्योंकि उसमें दलितों के लिए सिर्फ नफरत और जिल्लत है। वो बुद्धा के रास्ते को अपनाएं या किसी भी धर्म को जिसको वो बेहतर समझें। अब आइए बात करते हैं उस इस्लामोफोबिया के मरीज डॉक्टर की जो यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन से क्लोज मानी जाती हैं। Doctor Aarti Lalchandani Kanpur JSVM medical college की प्रिंसिपल हैं। उन्होंने मुस्लिम ग्रुप तबलीगी जमात को देखकर बहुत भयानक विचार स्पर्श किए हैं। इस डॉक्टर का कहना है कि तबलीगी जमात के कोरोना मरीज टेररिस्ट हैं, उनके इलाज पर पैसा खर्च करने के बजाय उनको जेल में डाल देना चाहिए और उनको प्रताड़ित करना चाहिए। हमें पीपीई किट्स को तबलीगी जमात के लिए वेस्ट नहीं करना चाहिए। हम यह बता दें कि तबलीगी जमात ने प्लाज्मा डोनेट करके जो देश सेवा की है वो गोल्डन वर्ड्स में लिखे जाने के काबिल हैं। दिन रात उनकी बुराई करने वाले भी उनको तबलीगी हीरोज कहने पर मजबूर हो गए थे। हम ये भी बता दें कि इसी डॉक्टर को so called main stream media Tablighi Jamaat के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा था और इसको अपने प्रोग्राम में बुला रहा था। डॉक्टर आरती लालचंदनी के इस बयान पर हंगामा मच गया। बहुत से लोगों ने उसके खिलाफ आवाज उठाई। मेडिकल फ्रेटर्निटी ने डॉक्टर आरती लालचंदनी का मेडिकल लाइसेंस तुरंत कैंसिल करने और उनको हिरासत में लेने की मांग की है। इसी तरह कई और ऑर्गेनाइजेशंस ने भी इसी किस्म की मांग की है। हम ये भी बता दें कि मैडम ने सभी मुस्लिम कम्युनिटी से माफी मांग ली है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर उनका ऑफिशियल माफीनामा देख सकते हैं। मगर क्या इससे उनकी और उन जैसों की मेंटेलिटी का इलाज हो जाएगा? ये बात ध्यान रखने की है कि मैडम की इस माफी से बीजेपी IT cell गुस्से में है। अच्छी पत्रकारिता की बात आई तो हंसराज मीना का ये ट्वीट ले लेते हैं। उन्होंने लिखा है, अमेरिका में चल रहे नस्ल भेद आंदोलन पर दुख जताने वाले भारतीय टीवी एंकर व इनके मालिक मुझे बताएं कि आप काले रंग के पत्रकारों को एंकरिंग के लिए क्यों नहीं बिठाते? यहां तक आप लोग नस्ल भेदी ही नहीं बल्कि वर्ण भेदी भी हो।
मैं वादा करता हूं जल्द तुम्हारे इस दोगलापन को सारी दुनिया को बताऊंगा। बीजेपी के नेशनल स्पोक पर्सन Sambit Patra फिर से जवाहरलाल नेहरू और राजीव गांधी पर अपनी अभद्र टिप्पणी को लेकर फंस गए हैं। दरअसल पिछले दिनों मध्य प्रदेश कांग्रेस ने अपने ट्वीट में लिखा था, आज देश में कांग्रेस सरकार होती तो हम टेस्ट, उपचार व्यवस्था, राहत, मदद और तकनीकी में दुनिया में सबसे आगे होते। इस ट्वीट के जवाब में Sambit Patra ने पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और राजीव गांधी की तस्वीरों वाला एक पोस्टर शेयर किया, जिस पर लिखा था कि 500 करोड़ मास्क घोटाला, 7000 करोड़ कोरोना टेस्ट किट घोटाला, 20,000 करोड़ जवाहर सैनिटाइजर घोटाला, 26,000 करोड़ राजीव गांधी वायरस रिसर्च घोटाला। फिर क्या हुआ? छत्तीसगढ़ के बाद अब राजस्थान में Sambit Patra के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और अब उन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक सकती है। अंत में एक सवाल नुमा जवाब बताकर आपसे रुखसत होता हूं जो पंकज शर्मा ने किया है। क्या नरेंद्र भाई Modi भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने एक भी सरकारी कंपनी नहीं बनाई और पहले की बनी 23 कंपनियां बेच दी? नाजरीन, आज के लिए इतना ही। आप iPlus TV चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, फेसबुक पेज को लाइक और शेयर भी करें। दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।